कानपूर हत्याकान के मुख आरोपी और 5 लाग के इनामी विकास दूबे को मदपरदेश पुलिस ने उज्जैन के महाकाल मंदिर के पास से गिरिफ्तार कर लिया है विकास दूबे पर कानपूर में मुटभेड के दौरान 8 पुलिस वालों की हत्या करने का आरोप है पिछले कुछ दिनों से पुलिस उसकी गिरिफ्तारी के लिए हर्याडा और दिल्ली में दबिश दे रही थी यूपी पुलिस ने घटना के बाद अब तक विकास दूबे के 5 साधियों का इंकाउंटर कर धेर कर चुकी है वहीं कई साधियों को गिरिफ्तार कर चुकी है गया है उसके बाद दिकास दूबे पर कानूनी कारवाई की जाएगी इस समन में मदपरदेश के गिरह मंत्री नरुत्तम मिश्रा ने बताया दिकास दूबे तरूंखलो लहाँ जवाइग है जब लेलो लंड़ी लेलो यार हमारी पुलिस छोड़ती नहीं है किसी को भी और विकास को भी पकड़ा है ग्रफदार कर लिया है हमारी कश्टेडी में है सर क्या ख़बर मिली कैसे ये पूरा ऑपरेशन हुआ अब इंटेलिजेंस की बातें सीधी नहीं बताना चाहिए अभी फिलाल उसके मर्म तक पहुँचने के बाद बताएंगे मैं अभी सिर्फ इतना बता रहा हूँ कि हमने गिरफदार किया है हमारी कश्टेडी में मंदर के बहार अंदर उसको न लाएं मंदर को बीच में पर वो जैन में गिरफदारी हुई सर ये भी बताए जा रहा है कि कुछ पुजारी या कुछ लोगों ने उसका चेहरा पहचाना उसके बाद पुलिस को इंफार्म किया या पुलिस ने सीधे इंटेलिजेंस की बात भी बताएंगे पहले हमको मर्म तक आने दो बाकी की चीज़ों को पता करने दो पुलिस ने इनके साथ में इंकांटर कर दिया था बहुत फ्यूर गेंगेस्टर सा इसका निशित रूप से पारम से ही ये कुरूरता की हदें पार करता रहा है और इसलिए जो भी करत किया वो बहुत निन्दनी था बहुत चिंतनी था और मद्धिप्रदेश को बड़ी कामियावी मिली है और पूजों पुलिस को ये आशंका थी क्या कि यूपी से वो एंपी में आ सकता है चुकि वालियोट चमाने पारदात होने के बाद से हमने पूरी मद्धिप्रदेश की पुलिस को एलेट मोर्ड पे रखा था और पूरी निगाह रखी जा रही थी और रफदार किया ठीक है